बिहार लोक सेवा आयोग ने सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। टोटल 555 सीट्स के लिए वैकेंसी आई हुई हैं, जिसमें कि एसडीएम की जो पद है वो 88 है टोटल, उसमें 31 जो है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है। अभी डीएसपी का सीट नहीं दिख रहा है, लेकिन प्रारंभिक परीक्षा होने से पहले यदि ये वैकेंसी आ जाती हैं, बीपीएससी को मिल जाती हैं, तो उसे भी इस एग्जामिनेशन में जोड़ लिया जाएगा। आप देख पा रहे होंगे डिफरेंट्स विभाग के जो सीट्स हैं अलग अलग। सबसे ज़्यादा जो है ग्रामीण विकास पदाधिकारी के लिए सीट्स हैं, 133 सीट्स इसके लिए हैं, जिसमें कि 43 जो है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है। और इस तरह से कुल मिलाकर 555 सीटों पर वैकेंसी आई हुई है, जिसमें कि 174 जो है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए आरक्षित है। यहाँ पर लिखा गया हुआ है कि प्रारंभिक परीक्षा के पूर्व अधियाची विभागों से प्राप्त होने वाली अधियाचना को शामिल किया जा सकता है तथा संशोधन होने पर पदों की संख्या घट बढ़ सकती है। तो घटने की बात नहीं होती है, बढ़ती ही है, क्योंकि नेक्स्ट जो आएगी वो तो बढ़ेगी ही ना। तो डीएसपी का सीट आ सकता है और डीएसपी के लिए जो न्यूनतम उम्र है वो 20 साल होता है, लेकिन एसडीएम के लिए 22 वर्ष है। तो जिनकी उम्र 20 साल भी है वो भी इस फॉर्म को भरेंगे। जब डीएसपी का वैकेंसी आएगा तब आपके फॉर्म को कंसीडर कर लिया जाएगा, और यदि डीएसपी का नहीं आता है तब आपका जो फॉर्म है वो नल कर दिया जाएगा, अर्थात कि आपको कंसीडर नहीं किया जाएगा। हम लोग जानते हैं कि जो हमारा शैक्षणिक योग्यता होता है इसमें वो होता है ग्रेजुएशन, यानी कि स्नातक का डिग्री आपने कर लिया है और एक आठ दो हज़ार इक्कीस को यदि आपने 20 साल पूरा कर लिया है तो फॉर्म भरने के लिए आप अप्लीकेबल हैं। जो उम्र सीमा है एक आठ दो हज़ार इक्कीस को काउंट की जाएगी और न्यूनतम उम्र जो है वो 20 साल, 21 साल और 22 साल, और अलग-अलग हम लोगों ने देखा। और अधिकतम जो उम्र होती है वो अपने कैटेगरी के वाइज वो वैरी करती है, लेकिन मिनिमम उम्र, मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, मिनिमम उम्र जिनकी 20 साल है एक आठ दो हज़ार इक्कीस को और उनके पास ग्रेजुएशन कर लिए हैं वो, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं आराम से, क्योंकि 20 साल वाला भी कोई वैकेंसी नहीं दिख रहा है, 21 और 22 साल वाला दिख रहा है। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, डीएसपी की यदि सीट आती है तो आप उसके लिए अप्लीकेबल होंगे और अदर एग्ज़ाम के लिए, मतलब जो विभाग है उसके लिए अप्लीकेबल नहीं होंगे। उम्र सीमा जो है वो मैट्रिकुलेशन की जो है वो अपना देखा जाता है। शुल्क जो है इस बार कम लिया जा रहा है, कुछ सिक्स हंड्रेड रुपीज़ ली जा रही हैं समान अभ्यर्थियों जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए, और जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं वो किसी भी कैटेगरी की हैं, और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति इनके लिए वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ हैं।
ये ध्यान में रखना होगा। संयुक्त जो प्रतियोगिता परीक्षा होगा, जो प्रारंभिक परीक्षा होता है, उसमें 150 मार्क्स का पेपर होता है, 150 क्वेश्चंस रहते हैं जिसमें कि हमें पास करना होता है। और यह जो है एलिमिनेशन प्रोसेस वाला एग्ज़ाम है, इसमें जितने सारे कैंडिडेट्स ने अपीयर लिया, हमारे पास टोटल 555 वैकेंसी है, इसका 10 गुना, यानी कि जो भी आप 10 से गुणा करेंगे 555 में, या फिर जो सीट और बढ़ जाएंगे यदि आता है तो, तो 10 गुना ही मेंस एग्जामिनेशन के लिए क्वालिफाई करेंगे प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन। तो ये काफ़ी कम रेशियो होता है 10 गुणा, क्योंकि लगभग 6000 के आसपास कैंडिडेट्स को ये पास करेंगे मेंस एग्जामिनेशन के लिए। और यहीं पर जो मेन कंपटीशन है वो हो जाता है प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में ही। तो हमने देखा कि इस पर हम लोग डिटेल्स में एक बार देखेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको तैयारी करना है, क्या-क्या करना है। और ऑलरेडी मैंने बहुत सारा बीपीएससी से रिलेटेड वीडियो डाला है, आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। प्रारंभिक परीक्षा जो है 150 मार्क्स की होती है, 2 घंटे की, और 150 क्वेश्चंस रहते हैं हमें अटेम्प्ट करना। मुख्य परीक्षा में मुख्यतः देखा जाए तो 4 पेपर की परीक्षा होती है। एक की समान हिंदी जो कि पास करना होता है, उसमें 30% अंक ले आना होता है, 100 मार्क्स का होता है जिसमें कि 30% हमें मार्क्स ले आना है और वह क्वालिफाई होता है, इसका मार्क्स नहीं जुड़ता है हमारे मेरिट लिस्ट में। फिर आता है पेपर सेकेंड वाला जो है समान अध्ययन प्रथम पत्र और समान अध्ययन द्वितीय पत्र। ये दोनों जो पेपर्स होती हैं 300-300 मार्क्स की होती हैं, तो ये 600 मार्क्स हो गई। और एक जो है ऑप्शनल सब्जेक्ट लिया जा सकता है, ये जो नीचे दिए गए सब्जेक्ट्स हैं जैसे एग्रीकल्चर है, animal husbandry and veterinary sciences है, एंथ्रोपोलॉजी है, बॉटनी है, chemistry, civil engineering, economic, okay, electrical, geography, geology, labour and social welfare भी है, श्रम एवं समाज कल्याण हटाया नहीं गया है, बहुत बार कहते थे कि हटा दिया जाएगा बहुत पहले से, लेकिन है, आप ले सकते हैं। तो ये जो डिफरेंट टाइप्स के जो सब्जेक्ट्स दिख रहे हैं, इसमें से कोई एक सब्जेक्ट को आपको चूज करना होगा। अर्थात कि जब आप मेंस एग्जामिनेशन देंगे तो 4 पेपर का परीक्षा देंगे, समान हिंदी, समान अध्ययन पत्र प्रथम पत्र और समान अध्ययन द्वितीय पत्र और ऑप्शनल, और 3 पेपर्स का हमारा मेरिट बनेगा। समान अध्ययन प्रथम पत्र और समान अध्ययन द्वितीय पत्र, ये टोटल 600 मार्क्स, और जो ऑप्शनल पेपर होता है ये भी 300 मार्क्स का होता है, तो टोटल 900 मार्क्स होंगे जिस जो जिसको कि मेरिट लिस्ट में शामिल किया जाएगा। और इंटरव्यू जो है, जिसको कि पर्सनालिटी टेस्ट कहते हैं, व्यक्तित्व परीक्षण, यह 120 अंकों का होता है। तो टोटल जो हमारे मार्क्स हो गए मुख्य परीक्षा के 900 और साक्षात्कार के 120 अंक, तो टोटल 1020 अंकों पर जो मेधा सूची है वो तैयार की जाती है और परीक्षा फल जो है कोटिवार अंतिम रूप से रूप से प्रकाशित किया जाता है।
अब फॉर्म भरने का डेट कब से है, तो फॉर्म भरने का जो डेट है तीस नौ दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो रहा है और दिनांक पाँच ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक चलेगा। तो ये भी डेट मार्क कर लेना होगा, जितना जल्दी हो सके फॉर्म भर लेना चाहिए। और इस बार बीपीएससी ने एक थोड़ा सा नया तरीका अपनाया है कि इसमें एडिट करने का इन्होंने ऑप्शन दिया है। वैसे देखिए, फॉर्म जब भी आप कोई भी फॉर्म भरते हैं तो फॉर्म तो गलत भरना नहीं है ना, लेकिन बाय the way गलत हो जाता है फॉर्म भरने में, तो एडिट करने का ऑप्शन दिया जाएगा आपको। तो फॉर्म भरने के बाद उसका प्रिंट आउट निकाल कर आप अवश्य उसको देख लें कि कहीं आपने गलत तो नहीं भर दिया है, खासकर नाम, डेट ऑफ बर्थ और जो कैटेगरी होती है, जो एस सी एस टी या ओ बी सी या ई डब्ल्यू एस का, यदि आपने कोई भरा ही नहीं तो आप जनरल में कंसिडर कर लेंगे, या फिर गलत से कोई आपने भर दिया तो भी आपका गलत कंसिडर हो जाएगा। इसलिए इन सारे चीज़ों पर ध्यान देना है और यदि कोई गलती हो जाती है तो फिर उसको समय रहते एडिट कर लेना है, नहीं तो फिर बीपीएससी ने काफ़ी मतलब कि इसमें हार्ड जो कह सकते हैं कि रूल्स इसने अपनाया है कि यदि आपने फिर चेंज नहीं किया और गलत इन्फॉर्मेशन दे दिया है, तो पहले क्या होता था कि बीपीएससी कंसीडर कर लेती थी, कोई फीमेल कोई फीमेल है वो मेल कैंडिडेट्स के रूप में भर दिए तो उनको फीमेल कंसीडर कर लिया जाता था फिर बाद में। लेकिन अब ऐसा होने की संभावना ये लोग जीरो परसेंट करना चाहते हैं और अपने पास उसका राइट रख रहे हैं कि यदि ऐसा होता है, गलती करते हैं तो आपको इसका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि ये अपना एडवर्टीज़मेंट रहा। आप फॉर्म जितना जल्दी हो सके भर दीजिए और आप देखेंगे चैनल पर खोजेंगे बीपीएससी का जो प्लेलिस्ट है उसमें अभी तक मैंने बहुत सारे वीडियोस तो नहीं, लेकिन लगभग मतलब इम्पोर्टेंट्स वीडियो डाले हुए हैं, आप उनको वॉच कर सकते हैं। और इसमें मैं डिटेल्स में एक तैयारी कराने का वो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन और मेंस एग्जामिनेशन दोनों को फोकस करते हुए मैं स्टार्ट करूंगा। So thanks and take care.